Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, कर्नाटका स्टेट के मॉक अलॉटमेंट का रिजल्ट आ चुका है। मॉक अलॉटमेंट वो होता है जिसमें आपको इंडिकेट कर दिया जाता है कि आपको ये सीट मिल सकती है। उसके बाद में आपको टाइम दिया जाता है उस चॉइस को अल्टर, डिलीट, इंटरचेंज करने के लिए। तो इसमें सबसे पहले हम रिजल्ट देख लेते हैं, उसके बाद में इसका शेड्यूल देखते हैं एक बार। तो रिजल्ट में देखते हैं कि सबसे ज़्यादा cut off 628 marks Saint John की गई है और सबसे कम कट ऑफ एनवीजी की 591 गई है। प्राइवेट कॉलेज को देखते हुए कर्नाटका स्टेट के प्राइवेट मेडिकल कॉलेज की कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा हाई रही है, लेकिन यहाँ का एजुकेशन अच्छा होने के कारण ये कट ऑफ ज़्यादा ही रहती है। अब हम कॉलेज वाइज कट ऑफ की बात करें तो सबसे पहले हम बी आर अंबेडकर की बात करते हैं तो ये रैंक गया है 19,329 पर और मार्क्स हैं 601। इसके बाद कैंपागौड़ा की बात करें तो 18,144 रैंक पर 604 मार्क्स पर ये कट ऑफ रही है। एम एस रमैया की 15,751 पर 609 और एम वी जी की 20,089 600 मार्क्स पर कट ऑफ रही है। वैदेही की बात करें तो सेंट जॉन के बाद सबसे ज़्यादा कट ऑफ इसी की रही है, 15,182 कट ऑफ रही है 611 मार्क्स पर। एजी मैंगलोर की 20,333 599 मार्क्स, सेंट जॉन की सबसे ज़्यादा हाई 9,136 यानी 628 मार्क्स रही है। इसके बाद में श्री भवेश्वरा चित्रदुर्ग की बात करें तो 24,189 यानी 591 मार्क्स पर रही है। ए एल अमीन बीजापुर की बात करें तो 21,604 रैंक पर 597 मार्क्स कट ऑफ रही है। एस निगलंजप्पा बागलकोट की बात करें तो 22,409 रैंक पर 595 मार्क्स पर कट ऑफ रही है। महादेवप्पा कालाबुर्गी 18,964 एयर पर 602 मार्क्स कट ऑफ रही है। नवोदय रायपुर की बात करें सबसे कम कट ऑफ इसी कॉलेज की रही है, 24,506 रैंक पर 591 मार्क्स। इसके बाद फादर मुलर मैंगलोर 20,295 रैंक और 599 मार्क्स पर कट ऑफ रही है इसकी।
इसके बाद में हम बात करते हैं के वेंकटेश रमन की, तो इसमें 23,743 रैंक पर 592 मार्क्स पर सिलेक्शन हुआ है। जेजेएमसी दावणगेरे का 21,381 मार्क्स है 597, एसएसआईएम दावणगेरे का 23,347 रैंक पर 593 मार्क्स पर सिलेक्शन हुआ है। सप्तगिरी बेंगलोर की बात करें तो 18,548 603 मार्क्स, श्रीनिवासा बेंगलोर 20,986 598 मार्क्स पर कट ऑफ रही है। सुबह शिमोगा की बात करें तो 20,091 एयर पर 6001 मार्क्स को मिली है। बीजीएस बेंगलोर 17,166 606 मार्क्स को मिली है। श्रीदेवी टमकूर 23,098 रैंक वाले कैंडिडेट को 593 मार्क्स पर कॉलेज मिला है। आकाश बेंगलोर की बात करें तो 20,012 है यानी 600 मार्क्स। एक्सपोर्ट की बात करें तो 20,586 599 marks. Kanachur medical college Mangalore 23,432 marks यानी 593 marks. East point Bangalore 18,803 यानी 602 मार्क्स पर कट ऑफ रही है। इसके बाद में हाई फीस वाली कट ऑफ की बात करें कॉलेज की तो ख्वाजा बंदे गुलबर्गा की 37,310 यानी 568 मार्क्स, अदी चुनचुनगिरी की 63,994 यानी 529 मार्क्स, एसडीएम धारवाड़ की 47,286 यानी 552 मार्क्स और डॉक्टर चंद्रमा की रही है 86,831 रैंक यानी 500 मार्क्स पर कट ऑफ रही है। तो कर्नाटका की प्राइवेट मेडिकल कॉलेज की कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा हाई यानी कि 591 मार्क्स कट ऑफ रही है मॉक अलॉटमेंट में। अभी आपको समय दिया जाएगा यानी कि 24 नवंबर 11 बजे तक आप इसमें अल्टर कर सकते हैं। इन चॉइसों को आप डिलीट भी कर सकते हैं और इनको आप ऊपर नीचे भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार से अपने चॉइस ये अरेंज कर सकते हैं 11 बजे तक। ये समय आगे भी एक्सटेंड किया जा सकता है क्योंकि रिजल्ट लेट आया था, लेकिन फिर भी आप 11 बजे से पहले आप इसमें करना चाहें तो कर सकते हैं। जो फाइनल रिजल्ट आएगा, ये फाइनल अलॉटमेंट होगा, वो 24 रात 8 बजे के बाद में आएगा। तो ये कल थोड़ा लेट रिजल्ट आया था, इसकी वजह से ये जो एक्सटेंड भी हो सकता है ऑप्शन एंट्री का टाइम, लेकिन आपने टाइम से पहले ही कर देना है, यानी कि आज 24 को 11 बजे तक आपने जो भी आपको इसमें चेंजिंग करनी है वो कर देना है। चेंजिंग के बाद में कट ऑफ एक नंबर डाउन आ सकती है, 590 कट ऑफ रह सकती है। वैसे चांसेस कम ही रहते हैं, रैंक में ही कट ऑफ डाउन आती है, थोड़ी बहुत रैंक 100-200 रैंक डाउन आ सकती है, लेकिन फिर भी हम मानते हैं कि फाइनल रिजल्ट में 590 तक ये कट ऑफ जा सकती है। तो दोस्तों जैसे ही इसका फाइनल रिजल्ट आ जाएगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।